Rakesh Tikait साहब, एक एक करके तीनों कानूनों पर चर्चा कर लें। सबसे पहला जो कानून है, the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation act 2020, जो एपीएमसी से डील करता है, जिसके बारे में ये प्रावधान है कि अब एपीएमसी से बाहर भी जाकर किसान बेच पाएगा। आप कहते हैं इस कानून की वजह से मंडियां बंद हो जाएंगी। कहां लिखा है सर, और कैसे ये साबित होता है कि मंडियां बंद हो जाएंगी? एक एक क्लॉज पर आप।
आपने मध्य प्रदेश की खबर पढ़ी, एक सौ बयासी मंडी बिखरी हैं, उनकी जमीन बिखरी है, उनकी आमदनी घट गई और इसलिए उन मंडियों को बेचना पड़ रहा है। आपने पढ़ा, आपकी नॉलेज में है, नहीं है तो दिखा देता हूँ।
तो आप कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश में जो अभी हो रहा है ये आपको पहले से पता चल गया था कि मंडियां बंद होंगी।
मंडी मंडी हाँ नहीं नहीं मैं ये मैं ये कह रहा हूं कि एक बात,
मैं आपसे वजह पूछ रही हूं, एक सेकेंड, मेरा सवाल समझिए। मेरा सवाल आपसे ये है कि आप इस निष्कर्ष पे कैसे पहुंच रहे हैं, क्यों मंडियां बंद हो रही हैं?
जब माल बाहर बिकेगा वो जगह बता दो, बाहर का एक जगह बता दो कि मंडियों के बाहर या MSP पे कहाँ पे खरीद होगी, एक जगह आप पर्टिकुलर बता दो। उत्तर प्रदेश में बता दो कि कहाँ बिकेगी, वो जगह बता दो, वहां पे बेच देंगे। एक जगह, दस नहीं, एक जगह बता दो।
आप चाहते हैं कि सरकार सुनिश्चित करे, चिन्हित करे कि यहां पर जाकर बेचिए।
सरकार ये सुनिश्चित कर ले कि जो पार्लियामेंट में तय हुआ है, जो देश की जनता को बेवकूफ बना जा रहा है कि MSP थी और है और रहेगी, MSP ना थी ना है और ना रहेगी। MSP Delhi के कागजों में है, किसान बर्बाद हो चुका है पूर्ण रूप से। आप जाओ एक बार गांव में, जाता कोई है नहीं, दिल्ली में बैठ के और यहां लिख देते हैं MSP है, थी और रहेगी, बिकता है नहीं।
नहीं तो
मंडियां खत्म नहीं होगी, मंडियों के बाहर खरीद होगी। कौन कर रहा है मंडियों के बाहर खरीद, और मंडी के बाहर कहां बिकेगा, वो जगह तो बता दो ना कि मंडी के बाहर भी या मंडी कोई MSP देने का फार्मूला तय नहीं करता। मंडियां एक किसान की फसल बेचने का एक प्लेटफॉर्म है, मंडी प्लेटफॉर्म है, मंडी MSP भाव तय नहीं करती।
ठीक है, एम
लेकिन अगर प्लेटफॉर्म, आप बगैर प्लेटफॉर्म के ट्रेन रोक दो क्या, क्या बगैर प्लेटफॉर्म के अगर ट्रेन रुक जाए, इसका मतलब तो ये है कि बिहार तो बहुत मजबूत होना चाहिए था। आज से 16 साल पहले बिहार की मंडियां बंद कर दी, ये एक खत्म होगी वहां पे। आज वहां का तो फिर जो किसान है बहुत अमीर होना चाहिए था बिहार का, तो वो कहाँ बेचे जाके, आप जगह बता दो ना कहाँ बेचेगा, कौन उसकी खरीदारी करेगा।
ठीक है, कहां पर बेचेगा इस पर मैं सवाल पूछूंगी, लेकिन इस एक्ट पर एक और सवाल है मेरा। आपने खुद कहा MSP ना थी ना है ना रहेगी, मतलब आप ये मान रहे, क्योंकि कानून कानून हाँ एडमिनिस्ट्रेटिवली है, कानून तो पहले से भी नहीं था, लॉ तो था नहीं जो MSP की गारंटी देता था।
हाँ, बिकती नहीं, कागजों में है, कागजों में है, कागजों में जो नहीं था तो वो सरकारें चली गई।
आपने MSP की वजह से इसके पहले सरकारें बदली हैं।
MSP की नरेंद्र नरेंद्र जब मोदी जी मुख्यमंत्री थे 2011 में एक फाइनेंशियल कमेटी एक बनी थी, ये मुख्यमंत्री रहते उसके चेयरमैन थे, वो फाइल निकलवा लो। उन्होंने ये प्रस्ताव किए थे और भारत सरकार को भेजे थे, उस टाइम के प्रधानमंत्री को भेजे थे कि देश में MSP पे गारंटी कानून बनना चाहिए, वो फाइल निकलवा लो। आज तो अपने ही फाइल पे साइन किए हुए को आज लागू कर दो, क्यों देश को धोखा दे रहे हैं?
बताइए अग्रवाल जी, धोखा दे रहे हैं।
नहीं,
और कहां बेचेगा किसान?
देखिए, मुझे बड़ा आश्चर्य होता है, बाबा महेंद्र सिंह टिकैत वो बराबर इस बात को कहते थे, मैं इसीलिए उनका नाम यहाँ पर ले रहा हूँ कि rakesh tikait जी के वो पूज्य पिताजी थे। वो कहते थे दुनिया में प्रत्येक उत्पादक को अपने उत्पाद का दाम तय करने का हक है, किसान को नहीं है। और बराबर इस बात का आग्रह करते रहे, उसके लिए आंदोलन चलाए उन्होंने। और इस जो पहला कानून है उसके माध्यम से किसान को ये आज़ादी दी गई है कि वह मंडी के बाहर भी अपने उत्पाद को बेच सकता है, कहीं भी बेचे वो, कहीं भी, एनीवेयर, पूरे देश के, पूरे देश के अंदर कहीं भी।
कहां बेचेगा सर? यही तो पूछ रहे हैं। एनीवेयर क्या होता है?
और उसके बाद भी यदि उसको एपीएमसी में बेचना है तो कोई बंदिश नहीं है, उसको ऑप्शन दिया गया है, उसको विकल्प दिया गया है।
हम्म,
एपीएमसी आज भी चल रही है, हापुड़ के अंदर चल रही है, मेरठ के अंदर चल रही है, यानी सब जगह चल रही है। अब ये कहाँ का उदाहरण देते हैं वो उस पर मैं चर्चा नहीं करना चाहता, लेकिन पूरी तरीके से एपीएमसी के बंधन से मुक्त करके बाबा टिकैत इस बात को कहते थे। और आपको इस बात में ध्यान दिलाऊं कि जब ये कानून बने, मैं राकेश जी ने उसका समर्थन किया था उसका पहली बार, तो फिर बाद में क्या हुआ कोई बात नहीं, बता दीजिएगा कोई, उसके बाद क्या हुआ राकेश जी बताएंगे।
गलत चीज नहीं, नहीं गलत चीज।
परंतु पहले उन्होंने कहा कि हाँ भाई बाबा टिकैत की उनकी इच्छा पूरी हुई और किसान को अपने उत्पाद का अपनी इच्छा से बार्गेनिंग करके दाम तय करने का हक है, ये मिल गया, बहुत अच्छी बात।
राकेश जी ने समर्थन किया था।
राकेश जी ने कहा।
मैंने ये कहा है, फिर सुन लो, एक पूरे सरकार के पास में एक हिंदुस्तान पेपर की एक कटिंग है। जब प्रेस वाले ने पूछा, उसने अपना जवाब दे दिया है सबको, वो जरूर ले लेना चाहिए सांसद जी। उस टाइम पे दो क्वेश्चन थे, एक ये था कि इसका आप समर्थन करते हैं क्या? हमने कहा कि हम प्रधानमंत्री का समर्थन कर देंगे। प्रधानमंत्री का पायलट प्रोजेक्ट है डिजिटल इंडिया कैंपेन, हम किसानों को भी उस कैंपेन से जोड़ दिया जाए तो हम भी प्रधानमंत्री का समर्थन कर देंगे। न तो वे बात समझने वाले रहे, इस तरह के ही पत्रकार हो गए, ऐसे ही हो गए, वो सारी चीजें एक खबर में उन्होंने लगा दी, उन्होंने अपना स्पष्टीकरण दे दिया। हम आज भी कह रहे हैं कि देश के प्रधानमंत्री अमेरिका में जाकर झूठ बोल के आए, उन्होंने कहा कि हमने सारे देश को डिजिटल कर दिया, किसान तो डिजिटल हुआ नहीं जी, आप हमको भी कर दो डिजिटल, हम अपनी फसल बेचें, गन्ना सारी चीज बेचें और हमारे खाते में भी जैसे तेल कटता है हमारे अकाउंट से, ऐसे ही हमारे खाते में पैसा चले जाए। जब किसान अपने घर पर चले जाए, वहां चले जाए। आपने अपने घोषणा पत्र में जो कहा उसको कर दो। आपने MSP पे सी टू प्लस फिफ्टी वाला फार्मूला करा, उसको लागू कर दो। आपने अपने घोषणा पत्र में जो कहा, जनता को बहका के आपने वोट ली, आप वो कर दो। आप एक बात तो कर दो ना कि देश की जनता को क्या कहोगे। आप ही के मंत्री ये कह रहे जी हमने तो ये कह रहे कि फर्टिलाइजर भी हम एक बैग के साथ में एक बैग फ्री दे रहे।
हम्म।
जनता को झूठ से मत बहकाओ। MSP पे कहीं खरीद नहीं हो रही। चावल क्या आम जनता को, जो ये शहर में जो लोग हमारे रह रहे हैं, क्या इनको आठ रुपये किलो चावल मिलता है? किसान का आठ रुपये किलो बिकता है। क्या इनको ग्यारह रुपये किलो गेहूं का आटा मिलता है?